दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको amitabh bachchan की एक और unreleased Bollywood movie के बारे में बताएंगे जिसका नाम है shanaakht. और इस मूवी की लीडिंग कास्ट में मौजूद थे amitabh bachchan, madhuri dixit, Rajnikanth, Madhavi, Sujata Mehta और Paresh Rawal. इसके अलावा इस फिल्म के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर थे tinnu anand. आप बात करें इस फिल्म से जुड़े कुछ दिलचस्प पहलुओं की तो shanaakht फिल्म काफ़ी एक्साइटिंग स्टोरी प्लॉट पे बेस्ड होने वाली थी, जहां amitabh bachchan का किरदार इस बार एक मिलिट्री एजेंट के रूप में दिखाई देने वाला था, जो अपने एक सीक्रेट मिशन के दौरान प्लेन क्रैश की वजह से अपनी याददाश्त खो देता है और फिर एक कॉलेज स्टूडेंट यानी madhuri dixit इस अजनबी शख्स की मदद करती है और फिर इस दौरान इन दोनों की प्रेम कहानी का भी आगाज़ हो जाता है। और देखा जाए तो shanaakht फिल्म अपनी पेयरिंग के हवाले से भी एक बेहद यूनिक और फ्रेश फिल्म होने वाली थी, जिसमें हमें never seen before Amitabh Bachchan और madhuri dixit पहली बार एक साथ दिखाई देने वाले थे। और amitabh bachchan की जहां तक बात है तो वो एक एवरग्रीन स्टार हैं, लेकिन लेट 80s की बात करें तो madhuri dixit एक वेल एस्टेब्लिश्ड और पॉपुलर एक्ट्रेस बन चुकी थीं और मेरे ख्याल से ये फ्रेश कॉम्बिनेशन ऑडियंस के लिए ट्रीट टू वॉच साबित होता। और देखा जाए तो इस फिल्म को डायरेक्टर tinnu anand ने साल 1988 में अनाउंस किया था और फिर उन्होंने इस फिल्म की तकरीबन 4 से 5 रील्स तक शूटिंग भी कंप्लीट कर ली थी। मगर फिर tinnu anand को ये बात रियलाइज़ हुई कि shanaakht फिल्म की कहानी कहीं ना कहीं amitabh bachchan की ही फिल्म गंगा जमुना सरस्वती से रिजेंबल करती है और ये बात समझ आते ही उन्होंने इस फिल्म को बीच में ही बंद करने का फैसला किया। तो दोस्तों, आप सबको क्या लगता है कि tinnu anand का ये डिसीजन ठीक था या फिर नहीं? और अगर ये फिल्म पूरी कंप्लीट हो के अपने वक्त पे रिलीज़ हो जाती तो बॉक्स ऑफिस पे कामयाब होती या फिर नहीं? हमें नीचे कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।